मेरे प्यारे देश वासियों, आम तोर पर मन की बात उसमें मैं कई विश्यों को लेकर करके आता हूँ, लेकिन आज देश और दुनिया के मन में सिर्फ और सिर्फ एक ही बात है, कोरोना वैश्विक महामारी से आया हुआ ये भहेंकर संकट, ऐसे में मैं और कुछ बाते करूं, वो उचित नहीं होगा, लेकिन सबसे पहले मैं सभी देश वासियों से शमा माँगता हूँ, और मेरी आत्मा कहती है का आप मुझे जरूर शमा करेंगे, क्योंकि कुछ ऐसे निर्णे लेने पड़े हैं, जिसकी वज़ा से आपको कई तरह की कठिनाईयां उठानी पड़ रही हैं, खास करके मेरे गरीब भाई बहनों को देखता हूँ, तो जुरूर लगता है कि उनको लगता होगा कि ऐसा कैसा प्रधानमंत्री है, हमें इस मुसीबत में डाल दिया, उनसे भी मैं विशेस रुपसे शमा माँगता हूँ, हो सकता है, बहुत से लोग मुझसे नाराज भी हो कि ऐसे कैसे सब को घर में बंद कर रहे हूँ, मैं आपकी दिक्षते समझता हूँ, आपकी परिशानी भी समझता हूँ, लेकिन भारत जैसे 130 करोड की आबादी वाले देश को कोरोना की खिलाब लड़ाई के लिए ये कदम उठाएज बिना कोई रास्ता नहीं था, कोरोना क के लिए ये कठोर कदम उठाने बहुत आवशक थे, किसी का मन नहीं करता है ऐसे कदमों के लिए, लेकिन दुनिया के हाराद देखने के बारे लगता है कि यही एक रास्ता बचवा है, आपको आपके परिवार को सुरक्षित रखना है, मैं फिर एक बार आपको जो भी हुई है, इसके लिए छमा वागता हूँ, साथियों हमारी यहां कहा गया है एवम एव विकारह अपीतरुनह साध्यते सुखम यानि बीमारी और उसके प्रकोप से शुरुवात में ही निपटना चाहिए, बाद में रोग असाध्य हो जाते हैं, तब इलाज भी मुश्किल ह हो जाता है, और आज पुरा हिंदूस्तान हर हिंदूस्ताणी यही कर रहा है, भायों, बेहनों, माताओं, बुजुर्गों, कोरोना वायरस ने दोनिया को कैट कर दिया है, यह ज्यान, बिज्यान, गरीब, संपन, कमजोर, ताकतवर हर किसी को चुनोती दे रहा है, यह ना तो राष्ट की सिमाव में बना है नहीं ये कोई छेत्र देखता है और नहीं कोई मौसम ये वाइरस इनसान को मारने पर उसे समाप्त करने की जीद उठा कर बैठा है और इसलिए सभी लोगों को पूरी मानव जाती को इस वाइरस के खत्म करने के लिए एक जुठ होकर देना ही होगा कुछ लोगों को लगता है कि वो लॉकडाउन का पालन कर रहे हैं तो ऐसा करके वो मानों जैसे दूसरों के मदद कर रहे हैं अरे भाई ये ब्रह्म पालना सही नहीं है ये लॉकडाउन आपके खुद के बचने के लिए है आपको अपने को बचाना है अपने परिवार को बचाना है, अभी आपको आने वाले कई दिनों तक इसी तरह धैर्य दिखाना ही है, लक्षमन डेखा का पालन करना ही है, साथियों मैं ये भी जानता हूँ कि कोई कानुन नहीं तोड़ना चाहता, नियम नहीं तोड़ना चाहता, लेकिन कुछ लोग ऐसा कर रहे हैं, क्योंकि अब भी वो स्थीती की गंभीर्चा को नहीं समझ रहे हैं, ऐसे लोगों को यहीं कहूंगा कि लॉकडाउन का नियम तोड़ेंगे, तो कुरोना वायरस से बचना मुश्किल हो जाएगा, दुनिया भर में बहुत से लोगों को कुछ इसी तरह की खुश फ़हमी थी, आज ये सब पच्ता रहे हैं, साथियों, हमारे यहां कहा गया है आरोग्यम परंभाग्यम, स्वास्थम सरवार्त साधनम, यानि आरोग्य ही सबसे बड़ा भाग्या है, दुनिया में सभी सुख का साधन स्वास्थ ही है, ऐसे में नियम तोड़ने वाले अपने जीवन के साथ बहुत बड़ा खिलवार कर रहे हैं। चाथकों, इस लड़ाई के अनेको योद्धा ऐसे हैं, जो गरों में नहीं, गरों के बाहर रहकर कोरोना वाइरस का मुकाबला कर रहे हैं। जो हमारे फ्रंट लाइन सोर्जर्स हैं, खास करके हमारी नर्सिस बहने हैं, नर्सिस का काम करने वाले भाई हैं, डॉक्टर हैं, परड़ा मेडिकर स्टाफ हैं, ऐसे साथी जो कोरोना को पराजित कर चुके हैं, आज हमें उनसे प्रेणा ले जी हैं, बीते दिनों में मैंने ऐसे कुछ लोगों से फोन पर बात की हैं, उनका उत्सा भी बढ़ाया है और उनसे बाते करके मेरा भी उत्सा बढ़ा है, मैंने उनसे बहुत कुछ सीखा है, मेरा बहुत मन था, इसलिए इस बार मन की बात मैं ऐसे साथियों के अनुभव, उनसे हुई बातचीत, उसमें से कुछ बातें आपसे साजा करूं। सबसे पहले हमारे साथ जुड़ेंगे स्री राम गंपा तेजा जी, वैसे तो आईटी प्रोफेशनल है, आईए, उनके अनुभव सुनते हैं। येस राम, नमस्ते जी, राम नमस्ते, नमस्ते, मैंने सुना कि आप कुरोना वाइरस के इस गंबीर संकर से बाहर निकले हैं, जरूर मैं आपसे कुछ बात करना चाहता था, बताईए आप इस सारे संकर से निकले हैं तो अपना अनुभव मैं सुनना चाहता था, मैं आईटी स सब्सक्राइब तो तोड़ा धरामना था यह सब यह जब आपको संक्रमन का पता चला और यह उसके पहले पता तो होगा कि वायरस बहुत बहेंकर है और तकलीब कर रहा है तो जब आपके साथ हुआ तो आपको का एकदम से इमीजेट क्या रिस्पॉंस आपका पहले तो बहुत डर गया था पहले तो बिलीव भी नहीं कर रहा था मैं कि हो गया ऐसा कैसे हुआ था क्योंकि इंडिया में किसी को दो तीन लोग को आया था तब तो कुछ नहीं पता तो उसके बारे में अस्पिटल में जब के थे मुझे क्वारिंटीन में रखे तब तो पहले दो तीन दिन तो फूरा ऐसे ही चला गया था लेकिन वहां के डॉक्टर्स और नर्सल्स वह बहुत अच्छ थे मेरे साथ हर देन मुझे कॉल करके मुझे बात कर रहे थे और कॉन्फरेंस दे रहे थे कि कुछ नहीं होग तो आप टीक हो जाओगी ऐसे बात करते रहते थे दिन में दो तीन बार डॉक्टर बात करते थे नर्स भी बात करते थे तो पहले जब धर था लेकिन उसके बाद ऐसे लगा कि हाँ इतने अच्छे लोगे के साथ हूँ उनको पता है क्या करना है and I'll get better ऐसे लगा था परिव सबसे बड़ा ब्लेसिंग है हमारे लिए हमारे फैमिली के लिए और सब के लिए जो हम मेरे आसपास थे उसके बाद तो हर दिन इंप्रूमेंट दिख रहे थी डॉक्टर समसे बात कर रहे थे वो बता रहे थे परिवार को भी आपने स्वयम ने क्या क्या सावधानिया रख सब्सक्राइब करने के लिए तो आने के बाद भी मैं अपने गर में हूं मेरे रूम में रहता हूं ज्यादा तक मास्क रखे रहता हूं दिन बस जब बाहर काने के लिए कुछ होगा हैंड वाशिंग हो सब इंपोर्टेंट है चलिए राम आप स्वस्थ होकर कर आये हैं सोचल मीडिया में वाइरल कीजिए तो क्या होगा कि लोग डर भी नहीं जाएंगे अगर ते सेम टाइम कैर करने से कैसे बच सकते हैं वह भी बड़े आराम से लोगों तक पहुंच जाएगा हां जी ऐसा है कि बाहर आते देख रहों सब क्वारेंटीन मतलब जेल में जाने क हों क्वारेंटीन भी मतलब वो स्टिग्मा नहीं होने चाहिए उसके ऊपर चलिए राम बहुत पहुत शुब कामना है आपको तैंक यू तैंक यू तैंक यू जैसा कि राम ने बताया कि उन्होंने हर उस निर्देश का पालन किया जो इनको कोरोना की आश्रंका होने के बा ने कोरोना को पराजित किया है और उनका तो पूरा परिवार इस संकट में फस गया था नौजवान बेटा भी फस गया था आईए आगरा के शिमान अशोक कपूर के साथ हम बात करते हैं अशोक जी नमस्ते नमस्कार जी मेरा सभाग्य है आप से बात हो रही है मैंने फोन इ कि आपको यह समस्या संक्रमन का पता कैसे चला क्या हुआ अस्पताल में क्या हुआ ताकि मैं आपकी बात सून करके अगर कोई चीजे देश को बताने जैसी होगी तो मैं उसका उप्योग करूंगा बिल्कुल साथ ऐसा साथ कि मेरे दो बेटे हैं यह इटली कहते वहां पर जब यह वापिस आए ना तो हमारा दाबाद भी गया था वो दिली रहते हैं तो उनको थोड़ी प्राबलोब होई तो वह उस्पिटल चले के रहा मनोर लोगा तो उन्होंने उनको पोजितिव बताया उसको उन्होंने शिफ्ट कर दिया सब दर जग आपको वहां से फोन आ यहीं अगरा जिस्टिव होस्पिटल बें अगरा जिस्टिव होस्पिटल लोगों ने इनको बोला का आप अपने परवार को भी बुला लें कोई कोई ऐसी बात दा हो अल्टिवेजली क्या हुआ यह वह हम सब गए तो नेक्स दे उन्हों बताया यह आपके 6 जने जो है मेर मेरे दोनों बेटे मैं मेरी वाइफ बैद अब सब 73 एर ओल्ड हूं मेरी वाइफ और मेरे बेटे की वाइफ और मेरा ग्रेंट संध वो 16 साल का है तो हम छे का उन्होंने पोजिटिव बताया तो उन्हों का आपको दिल्ली ले जाना है हम सर्व दरे नहीं हमने ठीक है अच् आगरे के डॉक्तर की अड़ी स्टेशन की अपूरा अपूरा अप्रा अमें सेख किया अभी लें से एंबूलंस न्या थीख था थे बैट के इसे अजुसर बैट के आपे हमको नहीं दो एबूलेंस देजी संग में डॉक्तर भी थे और उंको इन्होंने सब्देग तो सर उंपिस चोदा दिन वहां होस्पिटल में अकेले रहते थे और डाक्टरों का जहां तक बात है बहुत स्योग राजी बड़ा अच्छा हमको लोंने ठीट किया चाहिस्ताफ हो वह अच्छल वह अपनी ज्रेस्पेंट के आते से ना सर्पता नहीं चलता था यह लेकिन जब इतना बड़ा संकट परिवार के सब को आ गया और 16 साल के बच्चे तक पहुंच गया पेपर था सर आज सी एसी के पेपर से ना तो उसका पेपर सा अमने नहीं देखी जाएगे बात में यह तो सब पेपर हो जाएगे बसाहीं बात है चलिए आपका अनुभव एको इसमें काम आया पूरे परिवार को विस्वात भी दिलाये हिंबद भी दिलाई अमने पूरे पूरे वार्वार को गए एक दूसरे काम साहरा रहा मिलते नहीं थे फ़ौन पर बात बहुत शुब कामना है थैंक्यों जी धन्यवाज है आप से मेरी बात हो गई है नहीं हम भी जो पादी सार हमारे लिए कोई किसी तरह की बतों अवेरनेक्स के लिए कि जाना हो कुछ करना हो हम हर बकर त्यार है नहीं आप अपने तरीके से आगरा में करिए भुखा है तो उसक अपने परिवार को बचाए है सब लोग अगरे नियमों का पालन करें तो देश बच जाएगा हमने सार कि हमने अवला वीजियो बगारा ही बना के ना चैनल में दिया है अच्छा इसलिए कि लोगों में अवेरनेस रहे और चैनल वालों ने दिखाया भी है सोचल मीडिया मे जाके टेस्ट कर आए और जो लोग अवारे संग जो बिले होंगे यो जो सब टेस्ट नहिसवर की दिया से ठीक रहे जी सर्थ चालिए बहूत सुबकामना है सबको साथियों हम असोग जी और उनके परिवार की दिरगवायों की कामणा करते हैं जैसा कि इन्होंने कहा कि पैनिक हुए बिना डरे बिना समय पर सही कदम उठाना समय पर डॉक्टरों से संपर करना और उचीत साउधानी रखते हुए इस महामारी को हम पराजित कर सकते हैं दॉक्टरों से बात की जो इस लड़ाई में पहली पंक्ती में मोर्चा समाले हुए हैं रोज मरा की उनकी गतिवीदी इनी पेसेंटों के साथ पढ़ती हैं आईए हमारे साथ दिल्ली से डॉक्टर नितिश गुपता जुड़े हैं नमस्ते डॉक्टर नमस्ते नितिश जी आप तो बिलकुल मोर्चे पर डटे हुए हो तो मैं जानना चाहता हूं कि अस्पतालों में बाकी आपके साथियों का मूड कैसा है आपको तो इलाज के साथ साथ मरीज की कांसिलिंग भी करनी पड़ती होगी अगले 14 दिन में ठीक होंगे आप घर जाएंगे बिलकुल तो हम अभी तक ऐसे 16 मरीजों को घर बेच चुके है जब बात करते हैं तो overall क्या आता है आपके सामने जब डरे हुए लोग है तो उनकी चिंता क्या सताती है उनको यही लगता है कि आगे क्या होगा अब क्या होगा यह तो बिलकुल एकदम जैसा वो बाहर की दुनिया में देखते हैं कि बार लोग इतने एक्सायर हो रहे हैं तो हमारे साथ भी ऐसा ही होगा पर हम उनको समझाते हैं कि आपकी कौन सी दिक्कत किस दिन ठीक होगी आपका केस बहुत माइल्ड वाला है नॉर्मल सर्थी जुकाम वाला जो केस होता है वैसा ही है तो जैसे वो ठीक हो जाता है पांक साथ दिन में आप भी ठीक हो जाएंगे फिर हम आपके टेस्ट करेंगे जब वो नेगेटिव आएंगे तब आपको घर बेश सकते हैं और हम इसलिए उनकी बार बार हज दो तीन चार गंटे में उनके पास जाते हैं शुरू मैं तो डर जाते हैं बद जब हम समझाथे तुर दीसरे दिन तक जब वह जब हो तक है लेग promote लगता है जीनिका सबसे बडा सेवा का काम उनके जिंद में आया ऑं बंता है सब को हां जी सर बिल्कुल बनता है हम एपने की इन वह बात में इसे चीज़ अगर हम पूरी precaution लेंगे मरीश को अच्छे से precaution समझाएंगे कि आपको ऐसे करना है तो सब चीजे ठीक रहेंगे चलिए डॉक्टर आपके हाँ तो बहुत बड़ी मातरा में पेशन भी आते हैं और आप बिलकुल जी जान से लगे हैं आपसे बात करके अच्छा लगा मैं आपके साथ हूँ लड़ाई लड़ते रहें आपका अशिरवाद रहें यही हम चाहते हैं बहुत सुब कामना है वही है थैंक यू नितेश जी आपको बहुत बहुत साधुवाद आप जैसे लोगों के प्रयासों से भारत करोना के खलाब लड़ाई में अवश्य विजय होगा मेरा आपसे आग्रह हैं कि आप अपना ध्यान रखे अपने साथियों का ध्यान रखे अपने परिवार का ध्यान रखे दुनिया का अनुभव बताता है इस बिमारी से संकर्मित होने वाले वेक्तियों की संक्या अचानक बढ़ती है अचानक होने वाले इस वृद्धी की वज़ह से विदेशों में हमने अच्छी से अच्छी स्वास्त सेवा को जवाब देते हुई देखा है भारत में इस्थिती ना आये इसके लिए ही हमें निरंतर प्रयास करना है एक और डॉक्टर हमारे साथ पूने से जुड़ रहे हैं सिमान डॉक्टर बोर से नमस्ते डॉक्टर आप तो बिलकुल एक जन सेवा प्रभु सेवा के मिजाद से काम में लगे हैं तो मैं आज आप से कुछ बाते करना चाहता हूं जो देश वाच्छों के लिए आपके संदेश चाहिए एक तो अनेक लोगों के मन में प्रशन है कि कब डॉक्टर से संपर करना है और कब उनको कॉरोना का टेस्ट कराना है एक डॉक्टर के नाति और आप तो पूरी तरह आपने आपको इस कॉरोना के मरीजों के लिए समर्पित कर दिया है तो आपकी बात में बहुत ताकत है तो मैं सुनना चाहता हूं सर जी मैं यहां पे बीजे मेडिकल कॉलिज पूना है वहां पे प्रोफेसर हूं और हमारे पूना मुंसिकल कॉर्परेशन होस्पिटल है नाइडव होस्पिटल करके वहां पे जनेवरी 2020 से स्क्रीनिंग सेंटर चालो हो गया है वहां पे आज तब 16 कोवीड-19 है और जो अब बाकिन नौ केसिस है यर अलसो बेरी पाफॉर्ब बॉजिट बॉल्ट आर टिन वेल और यहां पे जो इंपल साइस पो वैसी छोटा नहीं है लेकिन एसा मालुट हो रहा है यंग भॉपोलिशन भी अफेक्ट्ट हो रही है और यंग पोपुलिशन अफेक्ट चुछ ज़िम जय्ब जे सीरियसिक नहीं हूयं कर रहे हैं। वो माल्ड डीसीज है '' और पेशेंक्न काथी अच्छ ओख हो रहहेछ है हैं। और अभी जो माई लोग बाकि है वहां पे रहां पे आ अलसो गोई तो बेट ले एर लेकिन गदेड में वाच को अड़ी देली बाव विल उत वाल इंग तो इसंद है डिहा टेली एक जो नोग जो हमारी यहां सब्थे करने दोग आते हैं इंटने ट्रेंचल ट्रेलर आप अर अगर इनकव थी पहला है दूसरी बात उनको मार्ट कि यूज़ करना है और बार सकतर अगर है अगर कि पाषी में पर अगर है और जमीन पे ना गेरे और जमीन पे ना गिरनी के वज़े से फार्ट लग जाता है तो किसी को भाइलना पॉसिबल नहीं होगा ये समझा रहे हैं इसे वह संझा रहे हैं कि ये आर सपोस्ट तो फोल डाय थो और टो अब आफ यह इन प्रस फोट्डाऊन हो गया है इन फैक्स ये डॉक्टर आपनों बहुत अच्छी सेवा कर रहे हो और समरपन भावसे कर रहे हो और आपकी पूरी टीम लगी है मुझे विश्वास है कि हमारे जितने भी पेशन्स आये हैं सब सुरक्षित हो करके अपने घर जाएंगे और देश में भी हम इस लड़ाई में जीतेंगे आप सबके लोगों की मदद से और हमें विश्वास है हम जीतेंगे ये लड़ाई जीत जाएंगे बहुत बहुत सुप्ताम ना है डॉक्टर आपको, धन्यवार डॉक्टर, तैंक यू, तैंक यू, साथियो, हमारी ये तमाम साथी आपको पुरे देश को इस संकट से भाहर निकालने में जूटे हैं, ये जो बाते हमें बताते हैं, उन्हें हमें सुनना ही नहीं है, बलकि डॉक्टरों का त्याग, तपस्या, समर्पन देख रहा हूं, तो मुझे आचारिय चरक की कही हुई बात याद आती है, आचारिय चरक ने डॉक्टरों के लिए बहुत सटिक बात कही है, और वाज हमारे डॉक्टरों की जीवन में हम देख रहे हैं, आचारिय चरक ने कहा ह ना आत्मार्थम नवपी करमार्थम अतभूत दयाम प्रती वर्तते यत चिकित सायाम सर्वम इति वर्तते यानि धन और किसी खास कामना को लेकर नहीं बलकि मरीज की सेवा के लिए दयाभाव रखकर कायरे करता है वो सर्व स्रेष्ट चिकित सक होता है साथियों मानवता से भरी हुई हर नर्ष को आज मैं नमन करता हूँ आप सभी जिस सेवाभाव के साथ कायरे करते हैं वो अतुलनी है ये भी सैयोग है कि इस वर्ष यानि 2020 को पुरावीश्व International Year of the Nurse and Midwife के तौर पर मना रहा है इसका समन्द 200 वर्ष पुर्व 1820 में जन्म लेने वाली Florence Nightingale से जुड़ा हुआ है जिनोंने मानव सेवा को नर्सिंग को एक नई पहचान दी एक नई उचाई पर पहुचाया दुनिया की हर नर्स के सेवा भाव को समर्पित ये वर्ष निश्चित तौर पर पूरे नर्सिंग समुदाय के लिए बहुत बड़ी परीशा की घड़ी बन करके आया है मुझे विश्वास है कि आप सभी इस इमतहान में नसिव सफल होगी बलकि अनेकों जीवन भी बचाएगी आप जैसे तमाम साथियों के होसले और जज़्वे के कारण ही इतनी बड़ी लड़ाई हम लड़ पा रहे हैं आप जैसे साथी चाहे वो डॉक्टर हो, नर्स हो, परामेरिकल, आशा, एनम कारकरता, सभाई कर्मचारी हो आपके स्वास के भी देश को भावत चिंता है इसी को देखते हुए ऐसे करीब 20 लाग साथियों के लिए 50 लाग रुपिय तक के स्वास्त बीमा की गोश्टा सरकाने की है ताकि आप इस लड़ाई में और अधिक आत्मविश्वास के साथ देश का नेत्रूत्व कर सके हैं मेरे पहरे देश वास्यों करोना वाइरस के खिलाब इस जंग में हमारे आस पास ऐसे अनेएक लोग हैं जो समाज के रियल हीरो है और इस परिस्तिति में भी सबसे आगे खड़े हैं मुझे नरेद्र मोदी एपर नमो एपर बैंगलूरू के निरंजन सुधाकर हवाले जी ने लिखा है कि ऐसे लोग डेली लाइफ हीरोज हैं ये बात सही भी है ये वो लोग हैं जिन की वज़े से हमारी रोजमना की जिन्दगी आसानी से चलती रहती हैं आप कलपना करिए कि एक दिन अपके घरों में नल में आने वाला पानी बंध हो जाए या फिर आपके घर की बिजली अचाना कट जाए तब ये डेली लाइफ हीरोज ही होते हैं जो हमारी दिक्कतों को दूर करते हैं जरह आप अपने पडोस में मोजूद छोटी परचुन की दुकान के बारे में सोचिए आज के इस कठीन समय में वो दुकानदार भी जोगिम उठा रहा है आखिर किसलिए इसलिए ना कि आपको जरुरत का सामान मिलने में कोई परेशानी ना हो ठिक इसी प्रकार उन लाइचेन में कोई रुकावट ना है आपने देखा होगा बैंकिंग सेवाओं को सरकार ने चालू रखा है और बैंकिंग सेक्तर के हमारे लोग पूरे लगन से पूरे मन से इस लड़ाय का नेत्रुत्व करते हुए बैंकों को समालते हैं आपकी सेवा में मौजूद है डिलेवरी परसन के रुप में कार कर रहे हैं ये लोग इस कठीन दौर में भी ग्रॉसरीज की डिलेवरी देने में लगे हुए हैं जरा सोचिए कि आप लॉकडाउन के समय भी जो टीवी देख पा रहे हैं घर में रहते हुए जिस फोन और इंटरनेट का इस्तमाल कर रहे ह उन सब को सुचारू रखने के लिए कोई ने कोई अपनी जिन्दगी खपा रहा है इस दोरान आप पैसे अधिकाउंस लोग जो डिजिटल पेमेंट आसानी से कर पा रहे हैं उसके पीछे भी बहुत से लोग काम कर रहे हैं लोकडाउन के दोरान यही वो लोग हैं जो करता हूं कि वे अपने लिए भी हर तरह के सेफ्टी प्रेकॉशन्स लें अपना भी ख्याल रखें अपने परिवार जनों का भी ख्याल रखें मेरे पैरे देश्वास्यों मुझे कुछ ऐसी घटनाओं का पता चला है जिन में कोरोना वाइरस के संदीग्त आ फिर जिने होम कॉरंटाइन में रहने को कहा गया है उनके साथ कुछ लोग बुरा वरताव कर रहे हैं ऐसी बाते सुनकर मुझे अत्यनत पिड़ा हुई है यह बहुत दुर्भाग्य पोर्ण है हमें यह समझना होगा कि मौजूदा हालात में अभी एक दुसरे से सिर्फ सोशल डिस्टन्स बना कर रखना है न की इमोशनल या हुमन डिस्टन्स ऐसे लोग कोई अपरादी नहीं है बलकि वायरस के संभवित पीडिद भर है इन लोगोंने दूसरों को संक्रमन से बचाने के लिए खुद को अलग किया है और क्वारंटाइन में रहे हैं कई जगह पर लोगोंने अप कोई लक्षन नहीं दिखने पर भी उन्होंने खुद को कॉरूंटाइंग किया ऐसा उन्होंने इसलिए किया क्योंकि वे विदेश से लोट करके आये हैं और दोहरी सावधानी वरत रहे हैं वे ये सुनिश्चित करना चाहते हैं कि किसी भी सुरत में कोई दूसरा व्यक्ति इस वायरस से संक्रमित नहों पाए हैं इसलिए जब लोग खुद इतनी जिम्मेदारी दिखा रहे हैं तो उनके साथ खराब व्यहवार करना कहीं से भी जायद नहीं है बलकि उनके साथ साहनुभूती पूरवक्त सहयोग करने की आवशक्ता है कोरोना वायरस से लड़ने का सबसे कारगर तरीका सोशल डिस्टंसिंग है लेकिन हमें ये समझना होगा कि सोशल डिस्टंसिंग का मतलब सोशल इंट्रेक्शन को खतम करना नहीं है वास्तों में ये समय अपने सभी पुराने सामाजिक रिस्तों में नई जान फुकने का है उन रिस्तों को तरो ताजा करने का है एक प्रकार से ये समय हमें यह भी बताता है कि social distancing बढ़ाओ और emotional distance गटाओ मैं फिर कहता हूँ social distancing बढ़ाओ और emotional distance गटाओ कोटा से ये श्वर्धन ने नरेन बोदी एप पर लिखा है कि वे लॉकडाउन में family bonding को मजबूत कर रहे हैं बच्चों के साथ board games और cricket खेल रहे हैं किचेन में नई नई डिसेज बना रहे हैं जबलपूर के निरुपमा हरसेई जी नरेन बोदी एप पर लिखती हैं कि उन्हें पहली बार रजाई बनाने के अपने शौक को पुरा करने का मोका मिला है यही नहीं वो इसके साथ ही बागवानी का शौक भी पुरा कर रही हैं वहीं राईपूर के परिक्षित गुरुगाम के आर्यमन और जार्खन के सुरिज्जी का पोस्ट पढ़ने को मिला जिसमें उन्होंने अपने स्कूल के दोस्तों के e-reunion करने की चर्चा की हैं उनका ये आइडिया काफी रोचक है हो सकता है कि आपको भी दसकों से अपने स्कूल कॉलेज के दोस्तों से बात्चित करने का मूका न मिला हो आप भी इस आइडिया को आजमा कर देखिए भूमनेश्वर के प्रत्युस और कोलकत्ता की वसूधा मैं ने बताया कि वे आजकल उन किताबों को पढ़ रहे हैं जीने अब तक पढ़ नहीं पाये थे सोशल मीडिया में ही मैंने देखा कि कुछ लोगों ने वर्षों से घर में पड़े तबला वीर्णा जैसे मुजिकल इंस्ट्रुमेंट को निकाल कर रियाज करना शुरू कर दिया है आप भी ऐसा कर सकते हैं इससे आपको संगीत का आनन तो मिलेगा ही पुरानी आदय भी ताजा हो उठेगी यानि मुश्किल की इस घड़ी में आपको मुश्किल से एक ऐसा पल मिला है जिसमें आपको न केवल अपने आप से जुडने का मोका मिलेगा बलकि आप अपने पैस मुझे रूड की से सर्शी जी ने पुछा है कि लॉकडाउन के इस समय में मैं अपनी फिट्रेश के लिए क्या करता हूं इन परिस्तितियों में नवरात्री का उपास कैसे रखता हूं मैं आपको पता दो मैंने आपको बाहर निकलने के लिए मना किया है लेकिन आपको अप उन्हें आपको जानने का प्रयास करो जहां तक नवरात्री के उपास की बात है यह मेरी और शक्ति के भक्ति के बीच का विशह है जहां तक फिट्नेस की बात है मुझे लगता है कि बात लंबी हो जाएगी तो मैं ऐसा करता हूं कि मैं सोशल मीडिया में मैं क्या करता हूं उसके विशे में कुछ वीडियोज अपलोड करूँगा, नरेद्रमोधी एप पर आप जुरूर उस वीडियो को देखेंगे, जो मैं करता हूँ, संबवत हो, उस में से कुछ बातें आपके काम आ जाए, लेकिन एक बात समझ लिजिए, कि मैं फिटनेस एक्सपर्ट नहीं हूँ, और नहीं मैं योगा टीचर हूँ, मैं सिर्फ प्रैक्टिशनर हूँ, हाँ, ये जरूर मानता हूँ, कि योगी के कुछ आ साथियों, कोरणा के खिलाब ये युद्ध अभुत्पूर्व भी हैं और चुनवतिपूर्ण भी, इसलिए इस दोरान लिए जा रहे फैसले भी ऐसे हैं, जो दुनिया के इत्यास में कभी देखने और सुनने को नहीं मिले, कोरणा को रोकने के लिए, जो तमाम कदम भारत वास्चियों ने उठाये हैं, जो प्रयास अभी हम कर रहे हैं, वही भारत को कोराना महामारी पर जिद दिलाएंगे, एक-एक भारतिय का संयम और संकल भी हमें मुश्किल सिति से बहार निकालेगा, साथ-साथ गरीबों के प्रति हमारी सम्वेद्राय और अधिक्तिवर होन जराता है, तो इस संकट की घड़ी में हम पहले उसका पेट भरेंगे, उसका जरूरत की चिंता करेंगे और यह हिंदुस्तान कर सकता है, यह हमारे संस्कार है, यह हमारी संस्कृत ही है, मेरे प्यारे देशवासियों, आज हर भारतिया अपने जीवन की रक्षा के लिए घर कर आगे निकलेगा, देश को आगे ले जाएगा, आप अपने परिवार के साथ घर पर रहिए, सुरक्षित और सावधान रहिए, हमें यह जंग जीतना है, जरूर जितेंगे, मन की बात के लिए फिर अगले महने मिलेंगे, और तब तक इस संकटों को महत करने में हम सफल हो भी जाएं, इसी एक कलपना के साथ, इसी एक शुपकामना के साथ, आप सब को बहुत बहुत धन्यवाद